आउजब बिल्लाए मिने शाहितान राजीम बिस्मिल्लाइ रॉक्मान रहीम दोस्तों मुसिन भाई की एक और वीडियो IT430 e-commerce की जो हमारी assignment number 2 आई हुई है उस हवाले से है दोस्तों हमारी यह जो assignment और टीचर हमसे क्या required कर रहा है तो requirement हमें कुछ इस तरह दी हुए है being a programmer you have to write down the html code to display the following form gender है birthday है country है and language should have a drop-down list for selection all the values in the form should be reset when the reset button is pressed हमने एक form बनाना है जिसमें हमने name दिखाना है gender birth, country, language, postal code और बाकी सारी information दिखानी है and we have to create a reset button when the user click on that button all the values in the fields are reset वो reset होनी चाहिए तो यह हमने एक form बनाना है the sample is also given the output of the following code is same like this उसकी output जह है वो कुछ इस तरीके से आनी चाहिए यह एक form जैसे हमें दिखाया गया आईए हम लोग इसके code की तरफ चलते हैं फिर मैं आपको live करके भी दिखा दूँगा के हमने कैसे करना है अब यह हम code को देखते हैं हम देखें HTML वही पुराने टैग है जी हमारे च्छे बेसिक्स HTML है अगया हैड आगया है हैड के बार टाइटल का टैग आगया और टाइटल के अंदर हमने लिखते है yahoo fine up form with vsss अब मुझे से किभी ने पूचा किसार यह with vsss लिकना जरूरी है तो यह फिरस मैं अपने समझने के लिए आपको जो है या मेरा ब्रैंड है vss इसलिए मैं यहां पर with vsss लिक देता हूं तो आप लोग इसे नहीं लिखना आपने जफ़र yahoo sign up form लिखना या yahoo form लिखना या sign up form लिखना या जो भी लिखना है आपने फिरस इतना लिखना है अगे हैड को टाइटल को खलोव कर दिया हैड को क्लोव कर दिया और फिर बॉडी का पॉर्शन आ गया बॉडी में हमने फ़र से पहले इसमें color दिया हुए background के उपर तो हमने बॉडी के अंदर बीजी color और इस color का अज़ नाम है वह उने sky blue रख दिया तो sky blue आपको इस अभ वेल्यू को किसी और पेज पर री डारेक्ट करवाना है तो यहां पर हम उसका URL या एफी चीज डाल देंगे form इसके बाद हमने सबसे पहले हमें यहां पर sign up form लिखा हुए नजर आ रहा है sign up page लिखा हुए नजर आ रहा है तो हमने यहां पर font color हमने blue कर लिया ताक यह वाला जो color है font का वो blue आना चाहिए h1 का tag हमने use कि है h1 का tag है यह sign up page जो लिखा हुए वो हमने और यहां पर हमने लिखतिया थी sign up page और h1 को हमने close कर दिया इसके बाद हमने font के tag को भी close कर दिया इसके बाद आगे हमारी fields आ रही है name लिखा और फिर आगे वही input type is equal to text यह input type is equal to text हम कनलों लोग या दी जबत किनके can talk is equal to text करेंगे तो टैक्स वीज़ी बन जाएगी input type is equal to number करेंगे तो number वाली ब Chairman 1900 झाए कि input type is equal to button करेंगे तो button वाली फिरड़ बन जाएगी input type is equal to check करेंगे तो checkboxes बन जाएगे तो आप यह filter या भी दों जाए तो यह लास नेम आ जाएगा उसके बाद हमने बी- आर का टैग यूज किया बी- आर हमसे पहले ही फे मिलियर है कि पी- आर का जो टैग है वो हम लाइन ब्रीक के लिए यूज करते हैं तो line जो है next line में चला जाए gender आ गया जी हमने gender की information दिखाने ही यहाँ पर उसने कहा रहा है कि हमने select option क्या हम select करें तो यहाँ पर select का tag यूज़ किया फिर select के अंदर options होता है कि हमने किसी एक option को select करना या multiple options को select करना तो option का tag यूज़ किया select your gender option के tag को क्लोज किया अब इसमें option 1 पे हमने डाल दिया male और option 2 पे मैंने डाल दिया female और select के tag को क्लोज करके BR का tag लगा दिया तक यह line देख हो जाए अब यह जो इतना page मैंने दिखाया है यह है सिरफ इसका code आगे next हमने यह बनाना है अब यहां पर देखें birthday लिखा हुआ birthday लिख दिया जी आगे हमने input type is equal to date तो यहां पर date की field बन जाएगी और minimum मैंने रख दिया है जी 12-30-2000 तक और फिर BR का tag यूज़ करें के line break कर दिया है उसके बाद हमने country दिखाया है तो यहां पर other वे वो select कर लेगा और option का tag close फिर select का tag close और फिर BR का tag हमारा आगया जी line break के लिए आगे हमने languages को दिखाना है तो languages में वो ही select option हमें drop down आना चाहिए तो select लगाया select का tag लगाने के बाद option का tag लगाया फिर English लिखा फिर option के tag को हमने close कर दिया फिर option का tag दूसरा यूज किया फिर उड़ो लिखा फिर option का tag close किया फिर select के tag को भी हमने close कर दिया और फिर BR का tag लगाया वह लाइन ब्रेक के लिए आगे हमने यह देखे पोस्टल कोड दिखाना पोस्टल कोड वैसे लिखना है और फिर input type is equal to number उसमें नमबर आजाएगा नमबर वाली बना देगा और BR करके हमने उसको लाइन ब्रेकर अब यहां पर और टैग यह हमारे लिए एक नया है HR HR क्या करता है HR जो है वो basically हम एक लाइन जो करनी हो अगर हमने तो उसके लिए हमने इस section को अलग कर दिया तो यहां पर लाइन लगाने के लिए प्राग कर देगा next जो है हमने यह वाला मतलब portion बनाना है इसको बनाने के लिए वही font color blue h3 की हम heading यूज़ कर रहे हैं और यहां पर लिखा है जिए select your id and password हमने id and password यह simple ऐसे ही लिखा हुआ आना चाहिए s3 के tag को close किया फिर font के tag को close कर दिया आगे यह simply लिखा हुआ yahoo id and email आपने yahoo id and email लिख दिया यह जो मैंने yellow color में करके दिखा दिया फिर हमने आगे text field बनानी है text field बनाने के लिए input type is equal to text वो text field बन जाएगी और at the rate यहां पर भी हमने जो है को drop down दिखाना है तो यहां पर select का tag यूज़ किया फिर options के अंदर yahoo.com लिखा और option के tag को close कर दिया फिर select के tag को भी यहां पर drop down बन जाए जहां से हमने yahoo select करना input type is equal to button value is equal to check यहां पर हमने button बनाना है और check का मतलब बनाना है तो check लगा रही है भी आर्के tag करेंगे तो line break हो जाएगी और पीर मैंने लिखा जी use 6 to 32 character and don't use your name और yahoo id हमने मतलब 6 से 32 character यूज़ करने है और yahoo name या yahoo id नहीं यूज़ करना यह हमारी password के लिए हमें जो है next जो fields आ रही है उसके लिए एक समझले instruction या guideline दी जा रही है कि हमने पासवर्ड कैसे रखना है आगे पासवर्ड वाली बन गई है उसके बाद हमने एक लाइन नज़र आ रही है तो लाइन लगाने के लिए हमने यूज़ कर लिया जैसे हमने पीछे यूज़ किया आगे हमने एक बटन बनाना है है reset values का तो वो हम बटन बनाएंगे in put type is equal to reset या हम यहां पर बटन भी लिख सकते हैं और बटन लिखने के बाद यहां पर values आजे हैं जी मैं आपको यह लाइव करके दिखाता हूँ कि यह आपने नोटपैट के अंदर कैसे बनानी है और पिर उसको फेल कैसे करना है और आपने कौन सी फाइल सब्सक्राइब करवानी है क्योंकि लास्ट टाइम जब मारी CS 101 की असाइनमेंट आई उसमें बहुत सारे य किया नोटपैट आगया जी और नोटपैट के अंदर वो सारे का सारा कोट जो मैंने आपको उधर समझाया है वो हमने लिखना है यह लिखने के बाद आप फाइल पर जाएंगे और सेव करेंगे जब हम फाइल का नीम देंगे तो यहां पर मैं लिख देंगा हूँ माई alles aneat.html यहां पर ने फाइल का नाम लिखका फाइल का नाम लिखने के बाद जो most of these students जो गलती करते हैं वह यह करते हैं को यह करते हैं कि यह जआते हैं और वह एड़ということで तो आप मतली यह बात भी शुरूर सदॉब चार्था खिविए अगर आप यह एंड न drown लगाएंगे तो उससे क्या होगा कि वह जो आपकी file है वह text file तो बन जाएगी लेकिन वह HTML वाली नहीं बनेगी तो आपने यह .html ज़रूर लगाने हैं हमने save के button पर click किया तो जब हम यहां पर desktop पर आएंगे तो यहां हमारे पास my ita43 assignment no.2 जब हम इसको open करेंगे तो यह हमारे पास ऐसे open हो जाएगी अब यहां पर प्लीज एंटर यूर फस्ट नेम तो यहां पर फस्ट नेम आगे हमने last name देना है जी आरेवडेरजा जेंडर सेलेक्ट करनी है जी में और month हमने सेलेक्ट किया for example 12 डेट हमने 22 सेलेक्ट किया और यहां पर 2000 सेलेक्ट कर दिया 2006 सेलेक्ट कर दिया country पकिस्तान इंग्लिश या उर्थू भी आप सेलेक्ट कर सकते हो जिफ कोड डाला जी हमने यहां पर आपने कोई भी email जो आपने नया बनाना हो आगे हमने add rate of yahoo.com चेक किया और password पर हमने password डाला जी यह आपका minimum 8 करेक्टर का होना चाहिए तो हमने यह एक करेक्टर डाले और इस form को अगर हम नया form वो करना चाते हैं बनाना चाते हैं तो हम reset के button पर click करेंगे तो सार दोस्तों यह थी हमारी assignment ITA 430 की उमीद है आप लोगों को यह समझ आ गई होगी इस पर आपने वही simple एक form बनाना है सारा code पहले मैंने समझाया और फिर आपको live भी करके दिखाया है दोस्तों उमीद है आपको मेरा चैनल अच्छा लगा है और आप लोग कॉसी कुछ इसे सी अपने दोस्तों से शेयर कीजिए मेरा चैनल आप खुद भी अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए तक के मेरी हार आने वाली जो वीडिया है वो आप लोगों तक पहुंच सके और मेरी विबसाइट वरूर विजिट कीजिए www.vus. www.vus.com उसके मैंने फाइनल टर्म के हवाले से काफी सारा मेटिरियल अपलोड कर दिया अगर किसी बच्चे का नहीं है तो वो मुझे अपना सब्जेक्ट जो है डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर दिया हुआ है वो मुझे वट्सक कर दे मैं कोशी करके वो भी अपलोड कर दूँगा थैंक यू बर्टी मैश दोफतों मुफिन भायों को दोओं में यार रखें अला अफिव